नमस्कार, मैं अशोक कुमार पांडे, TCH में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ इस देश में गाए एक ऐसी चीज है जिसको लेके बवाल भी बहुत होते हैं और आस्था भी बहुत है आप किसी भी गाओं में चले जाएं, किसी भी शहर में चले जाएं, किसी भी इलाके में चले जाएं मैं तो पुर्वी उत्तरप्रदेश का रहने वाला हूँ तो गाए को लेकर एक sentimental मामला होता ही है रोटी खिलाने से लेके गाए को पालने तक गाए की सेवा करने तक लगातार ये सारी चीज़े हमारे समाज में बहुत गहरे जुड़ी हुई है और इसलिए जब भी गोकशी का मामला आता है गाए काटने का मामला या गाए को मारने का मामला आता है तमाशा हर बार होता है और बहुत जादा होता है और लोगों के अंदर भी बहुत गुसा भर जाता है और पिछले कुछ समय में तो हमने देखा है कि ये कुछ जादा ही हुआ है गोकशी के नाम पर लिंचिंग हुई है आप जानते हैं राजस्थान का केस जहां पर किसी के फ्रिज में मांस मिला था और फिर ये शोर कर दिया गया कि वो बीफ है और इसकी बिना पर उस आदमी को मार मार के खबर दिया गया उसकी हत्या हो गई और भी कई जगहों पर लिंचिंग के तमाम सारे केस मिले हैं उसमें या तो गोकशी का मामला होता है या ये कहा जाता है कि वो गाड़ी में लेकर जा रहा था, गायों को गोकशी के लिए लेकर जा रहा था, उनकी हत्या करवाने के लिए लेकर जा रहा था, यानि गाय की जान जो होती है वो इतनी कीमती मानी जाती है कि उसके लिए इंसानों को भी मार दिया जाता है, अब ये क बनाया था करण्डी सेना पर और बहुत डिटेल बनाया था जिसमें आप लोगों को मैंने बताया था उधारन सहीत, नीूस सहीत, सारे सबूतों सहीत बताया था कि कैसे करण्डी सेना के लोगों ने ही गोहत्या करवाई किसी को फसाने के लिए और बाद में जब पुलिस ने जाज की तो कांडी सेना के लोग पकड़े गए आपको याद है ये 12 जनवरी 2024 की घटना है जिसमें बरेली में कांडी सेना का जो जिला ध्यक्ष था राहुल सिंग वो गोकशी के मामले में गरफतार हुआ था गाये की हत्या में गरफतार हुआ था इन फैक्ट 12 जनवरी 2024 को ए बहत खतरनाक है खतरनाक इसलिए है कि ये एक ऐसे ट्रेंड की तरफ इशारा करता है जो देश के अंदर किसी भी तरह का डिस्टर्बिंस क्रियेट करने के लिए काफी है वैसे तो ये कोई नया ट्रेंड नहीं है मैंने पहले भी बताया है शायद कि 1947 में जब देश का था तो बहुत सारे इलाकों में दंगे कराने के लिए मंदिरों के अंदर गाय का मीट फेक दिया गया मस्जिदों के अंदर सूर का मीट फेक दिया गया तमस नाम का एक उपन्यास है सीरियल भी आया था भीश मसाहनी ने लिखा था जिसमें उन्होंने बताया था कि किस तरह से एक ही आदमी को हिंदो मुसल्मान दोनों ने पैसा दिया कि मंदिर के अंदर गाय काट के फेक दो मस्जद के अंदर सूर काट के फेक दो और फिर भयानक डंगा हुआ ये सब हम जानते हैं लेकिन लंबे समय से ये सब कस्से बंद हो गए थे ये सारा कुछ नहीं होता था 2014 के बाद से जिस तरह का पागलपन धीरे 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 समाज के अंदर भरा गया है और खास तोर से जिस तरह से मुसल्मानों के लिए नफरत भरी गई है उसमें ये सारा कुछ दुबारा जिन्दा हो गया है और बजरंग दल जैसे संगठन में ऐसे लड़के ऐसे युवा शामिल हो जाते हैं जिनका धर्म से तो कोई लेना देना नहीं होता है लेकिन अधर्म से पूरा लेना देना होता है जो local level पे ठेकडारी करते हैं local level पे गुंडागर्दिया करते हैं सारा कुछ करते हैं आप जानते हैं सैकडों एक्जामपल है अगर आप ढूडेंगे तो गूगल पे आपको मिल रहेगा खैर जो अभी का मामला है वो मामला है मुरादाबाद का मुरादाबाद आप जानते हैं सेंस्टिव इलाका है वहाँ पे अच्छी खासी मुस्लिम पाप किया लेकिन जब जाच हुई तो जाच में जिनको गिरफतार किया गया उसमें बजरंग दल के जिला अध्यक्ष सुमीत विश्णोई या मोनु विश्णोई उनका घर का नाम होगा तो मोनु विश्णोई वो गिरफतार हुए प्रखंड के जो अध्यक्ष है राजीव चौधरी वो गिरफतार हुए और साथ में गिरफतार हुआ शहाबुद्दीन यानि ये हिंदो मुस्लिम एक्ता का मामला बन गया मुसल्मान भी गिरफतार हुआ और उसके साथ साथ बजरंग डल के लोग भी गिरफतार हुए इसलिए अगली बार जब बजरंग डल या इस तरह के संगठं के लोग उचे उची आवास में आपसे बात करें और गाय के बारे में बात करें तब गाय से प्रेम नहीं चगता है अब पूरा मामला क्या है पूरा मामला ये है कि शहाबुद्दीन की किसी से दुश्मनी चल रही थी और बजरंगदल के जो जिला, प्रमुक और प्रकंडा ध्यक्ष थे वो शहाबुद्दीन के दोस्त तो शहाबुद्दीन के इसे दुश्मनी चल रही थी उसको फसाने के लिए बाकाइदा गोहत्या का शड़यंत्र रचा गया यानि कि सुमीत विश्णोई और राजीव चौधरी के जानते बूचते वो लोग इस चीज़ को जानते थे वो इसकी सरपरस्ती कर रहे थे वो इसकी निगरानी कर रहे थे और उनके निगरानी में एक गाय की हत्या पहले की गई अब जब उस गाय की हत्या की गई तमाशा मचा पुलिस ने जाच किया कोई सबूत नहीं मिला तो अग्यात के नाम से मुकदमा दर्ज किया गया, अब अग्यात के नाम से मुकदमा दर्ज करने से काम तो बनता नहीं, क्योंकि इनको तो किसी से दुश्मनी निकालनी थी, तो फिर इन्होंने दुबारा एक गाय की हत्या की, और उस हत्या में नईीम को फसाने की कोशिश की गई जब ये आउशेश मिले गाये को कटा गाये जब काटी गई और गाये के आउशेश मिले जो कटा फटा उसका अंग मिला उसको लेकर तमाशा मचाया गया अब जब ये तमाशा मचा तो पुलिस ने जाच करने शुरू की जब पुलिस ने जाच करने शुरू की तो पता चला कि शहाबुद्दीन के भाई की कुछ लोगों ने हत्या करवा रखी थी और उसमें कोई गरफतारी ना होने से उसको लगता था कि नईम ने शायद धत्या करवाई हो वो छजलायट का जो थाना प्रभारी था उससे नाराज था तो दोरा प्लान था पहला प्लान तो ये था कि नईम को फसा दिया जाए और दूसरा प्लान ये था कि छजलाइट के जो धाना प्रभारी थे उनका ट्रांसफर करवा दिया जाए उनको वहां से हटा दिया जाए और उसके चलते ही ये सारी साजिश रची गई जिसमें साथ में आये सुमीत विश्णोई और राजी चौधरी जो बजरंग दल के जिला अध्यक्ष और प्रखंड अध्यक्ष है अब ये तो थी खबर इस खबर को जड़ा सोच के देखिए गाए की हत्या को लेके बजरंग दल इतना जादा बाते करता है इतना सेंस्टिव है अभी छिंदवारा की घटना है वहां पर गो हत्या का आरोप लगा के बहुत शोर मचाया गया 23 जनवरी की घटना है बजरंग दल सड़क पर आया और सड़क पर आने के बाद जब एक शम हता को लेकर बहुत बड़ी-बड़ी बातें करते हैं लेकिन इनकी सरपरस्ती में गाए की हत्या हुई यानि अपना स्वार्थ निकालने के लिए इनको गाए की हत्या करवाने में भी कोई समस्या नहीं हुई यानि गाये से इनका प्रेम नहीं है इनका प्रेम किसी और चीज से है पॉलिटिक्स से है दंगे करवाने से है बागी सारी चीजों से है और उससे भी बड़ी बात की आदितिनात के राज में योगी आदितिनात के राज में जहां जरा-जरा सी बात पर बुल्डोजर चल जाता है अभी जब मैं आपके सामने हूँ तो इन में से किसी के घर पर बुल्डोजर नहीं चला है मैं साम पता दू कि बुल्डोजर वाला जो पूरा न्याय है मैं उस न्याय के खिलाफ हूँ जिसने भी जो गलती की है उसकी सजा कोट में होनी चाहिए बुल्डोजर चलाना बिल्कुल सही नहीं है लेकिन छिंदवारा में तुरंद बुल्डोजर चल जाता है किसी मुसल्मा का नाम आने पर तुरंद बुल्डोजर चल जाता है यहां गाए की हत्या में दो ऐसे लोगों का नाम आया है जो हिंदू भी है और बजरंग दल से जुड़े हुए हैं सिर्फ जुड़े हुए नहीं है उसके जिला अध्यक्ष और प्रखंड के अध्यक्ष है उनके रिवाई नहीं हुई है तो पहली बात तो यह कि बजरंग दल और इस तरह के संगटनों से यह जो नए नए काउ विजिलेंट पैदा हुए हैं जिनका काम है दिन रात यह देखना कि कहीं गाए के साथ कुछ बुरा ना हो जाए कोई अपनी गाड़ी में भरके गाए ना ले सोचा कि कितने ही मुसल्मानों को अपनी जान देनी पड़ी उनके लिंचिंग हो गई उनकी हत्या हो गई गो हत्या के आरो भर से उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा अपने स्वार्थ में वो ऐसे पागल हुए कि उन्होंने गाए की हत्या तो की ही और किस के साथ मिलके की ब पिरादरी अपनी कौम के कितने लोगों को जान से हाथ होना पड़ेगा एक आदमी से दुश्मनी में कैसे उन्होंने पूरे जिले को पूरे शहर को दंगों की आग में जोख सके ऐसा काम कर दिया ऐसे शहाबुद्दीनों को सो बार लानत भेजी जानी चाहिए जो ये नहीं समझ पा रहे हैं कि उनके पागलपन किस तरह से उनके कौम के लिए और हिंदुस्तान के पूरे सांपरदाइक ताने बाने के लिए हिंदुस्तान की सोसाइटी के लिए खतरनाक हो सकता है और इसके साथ साथ ये एक सबक हमारे टीवी चैनलों के लिए भी है अगर केवल शहाबुद्दीन का नाम आया होता बजरंग दल के लोगों का नाम नहीं आया होता तो मुझे ये न्यूज नहीं चलानी पड़ती गोधी मीडिया में दिन रात ये न्यूज इतनी चल गई होती इतनी बार ब्रेकिंग न्यूज के स्निपर्स आ गए होते कि आप सब लोगों को पता होता कि मुरादाबाद में कोई ऐसी घटना हुई है लेकिन चुकी बजरंग दल के लोगों का नाम आ गया है इसलिए कोई टीवी चैनल इस पर डिबेट नहीं कराएगा कहीं कोई बहस नहीं चलेगी कोई ब्रेकिंग न्यूज नहीं बनेगी आएगी खबर दोलाइन की कहीं किसी अखबार में कहीं यहां वहां आईगी और उसके बाद यह खबर निकल जाएगी इस पर जो हमारा सुरेश चुहान के है कुछ नहीं बोलेगा इस पर बाकी जो नफरती लोग हैं जो दिनरात मुसल्मानों के खिलाते रहते हैं वो ये सवाल नहीं पूछेंगे कि आखिर बजरंग दल जैसे संगठन के अध्यक्ष जिला अध्यक्ष और प्रखंड अध्यक्ष ने मिलकर गो हत्या जैसे काम को अंजाम कैसे दिलवाया यानि दोस्तों कुलमिला ज़रा के बात ये है कि गाए से प्रेम जो है वो तो मुसल्मानों से नफरत पहलाने के लिए है असल में ये अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए ये अपना पुलिटिकल एजंडा पूरा करने के लिए खुद गाए की हत्या करवा सकते है इसलिए अगली बार जब बजरंग दल या इस तरह के संगठन के लोग उचे उची आवास में आपसे बात करें और गाय के बारे में बात करें गाय की रक्षा के बारे में बात करें तो उनसे सवाल पूछिए कि भाई कांडी सेना के अध्यक्ष और कांडी सेना से जुड़े ह प्रद्धाबाद में बजरंग दल से जुड़े हुए लोग गाय की हत्या करवाते हैं तब गाय से प्रेम नहीं जगता है। और अयोध्या में कुछ होता तो पूरे देश पर उसका असर पड़ता क्योंकि राम मंदिर का मामला चल रहा था। राम मंदिर बन रहा था। लेकिन जब इसकी जाच हुई जब CCTV को खनाला गया गाड़ियों के नंबर देखे गया और जाच हुई तो पता ये चला कि जितने लोग गरफतार हुए वो सारे के सारे हिंदू लोग थे। जो हिंदू संगटनों के साथ जुड़े हुए लोग थे आप सोचिए आखिर एक हिंदू मंदिरों में मांस फेकने क्यों जाएगा इसके अलावा क्या इसकी कोई भी बज़ा हो सकती है कि वो दंगे फैलाना चाह से लोग हैं क्यों चाहते हैं लगातार देश में दंगा फैलाना ये आप भी समझते हैं और मैं भी समझता हूं गाय से अगर इतना ही प्रेम है तो हमारे देश में गोशालाओं की जो हालत है उससे किसी को कोई दुख कोई दर्द नहीं उपचता है वकेले उत्तर जहां इनको खाने पीने को मिलता लेकिन एक तरफ उत्तर प्रदेश में सार का तमाशा मचा हुआ है हर सड़क पर आपको सार दिखाई देंगे कभी खबर आती है किसी को ऐसा मारा की वो मर गया कभी खबर आती है कि उसको बचाने के चक्कर में अक्सिडेंट हो गया और जाने क्या क्या होता है कोई प्रेम है ना धर्म के लिए कोई प्रेम है वो किसी भी तरह से अपनी राजनीतिक रोटियां सेखना चाहते हैं हर लाश पर वो अपनी राजनीतिक रोटी सेख सकते हैं चाहे वो लाश इंसान की हो चाहे गाये की आज के लिए इतना ही यहां बगल में जो स्कैन कोड चल रहा है बार कोड चल रहा है अगर आप उसको स्कैन करेंगे तो आप हमारे मेंबर बन सकते हैं और अगर आप हमारे मेंबर बनेंगे अगर आप हमें सब्सक्राइब करेंगे हमारे साथ जुडेंगे हमारे वीडियोस को दूर तक पहुंचाएंगे या फिर हमारी आर्थिक मदद करेंगे तब हमें वो ताकत लगातार मिलती रहेगी जिससे हम कैमरे और सत्ता की आँख में आँख डालकर ऐसा सच कह सकें वो वाला सच कह सकें जो कहने के हिम्मत गोदी मीडिया के अंदर नहीं बची है आज के लिए इतना ही बहुत शुक्रिया